नकली दवा बेचने, मिलावट करने, दूध घी में मिलावट करना, नकली दवाई बेचना, ऐसे काम करना जिससे स्वास्थ्य खराब होता है, हवा में जहरीली, कोई जहरीला सामान छोड़ देना कि हवा में जहर फैल जाए, या अश्लीलता फैलाना, अश्लील किताब छापना, ये सब चैप्टर 15 है। दुर्भाग्यवश ये भी न तो नॉन बेलेबल है, न नॉन कंपाउंडेबल है और न तो सीरियस ऑफेंस है। Chapter 16 offence relating to religion, ये पुराने वाले में भी था, पुराने वाले में चैप्टर 15 था, आपकी बार ये चैप्टर 16 है नए वाले में। और ताजुब है, धार्मिक भावना आहत करना तो अपराध है, लेकिन धर्मांतरण कराना अपराध नहीं है। मतलब किसी के बारे में कुछ कह देना तो क्राइम है, लेकिन उसको झूठ बोल के, लालच दे के, धोखा दे के, उसको ब्रेन वॉश करके, उसको किसी और लालच दे के, उसको चंगाई सभा में बुला के, उसको कह देना कि भैया नपुंसकता ठीक हो जाएगी, बाजपन ठीक हो जाएगा, गरीबी ठीक हो जाएगी, फलाना ठीक हो जाएगा, ऐसा झूठ बोल के उसको कन्वर्ट कर देना यह अपराध नहीं है। धार्मिक भावना आहत करना अपराध है। ये सेम लैंग्वेज है जो 1860 वाले इंडियन पिनल कोड में था, बस इतना अंतर है, ऑफेंस रिलेटिंग टू रिलीजन पहले चैप्टर 15 था, अभी चैप्टर 16 हो गया। ऑफेंस अगेंस्ट प्रॉपर्टी, इसमें है कि चोरी, धोखाधड़ी, चेन स्नेचिंग, एक्सटॉर्शन, रॉबरी, डकैती, इसमें भी 10-20 लाख का न तो प्रावधान है कि उसके ऊपर जुर्माना लगाया जाए और न तो उसके ऊपर है। तो करना क्या पड़ेगा? सबसे पहले सतयुग एक्ट में जो सजेस्ट किया है, परजरी को हमें एक सीरियस ऑफेंस डिक्लेयर करना पड़ेगा। जिन देशों में सतयुग है वहां पे एक बड़ी अच्छी डॉक्ट्रिन है, वहां यह सिद्धांत है कि अपराध दो तरीके के होते हैं, एक होता है पैसे के लिए किया गया अपराध, एक होता है सामान्य अपराध। भाई चोरी किस लिए करते हैं? पैसा के लिए। डकैती पैसा के लिए, एक्सटॉर्शन पैसे के लिए, ठीक है, चेन स्नेचिंग पैसे के लिए, घूसखोरी जमाखोरी तो पैसे के लिए, कमीशन। तो उनका यह कहना है कि जो अपराध पैसे के लिए किया जाता है ये प्लान्ड होता है, अनप्लान्ड नहीं होता कि एकाएक जा रहे थे और मन किया चलो घूस ले लें, ऐसा नहीं होता। ऐसा नहीं होता कि जा रहे थे एकाएक हमने जो है वो दूध में मिलावट कर दिया, नहीं, प्लान करके होता है, सोच समझ के होता है। जो प्लान्ड क्राइम होता है उसमें कम से कम पांच साल की सजा होनी चाहिए, कम से कम दस लाख रुपए का जुर्माना होना चाहिए, मेरा भी मानना है आज के जमाने में। अगर हम इक्कीसवीं सदी में कानून बना रहे हैं तो कानून का जब तक खौफ नहीं होगा ना, भगवान कृष्ण कहते हैं सठे साठ्यम समाचरित, भगवान श्री राम कहते हैं भय बिन होए न प्रीत। तो जब तक भय बिन होए न प्रीत का सिद्धांत नहीं अपनाया जाएगा, सठे साठ्यम समाचरित सिद्धांत नहीं अपनाया जाएगा, तब तक भारत में अपराध कम नहीं होगा, जब तक झूठी शिकायत को गंभीर अपराध घोषित नहीं किया जाएगा।
जब तक झूठा एफआईआर दर्ज कराने को गंभीर अपराध घोषित नहीं किया जाएगा, झूठी गवाही देने पे गंभीर दंड का प्रावधान नहीं होगा, पुलिस के द्वारा झूठी जाँच करने पे गंभीर अपराध नहीं होगा, जब तक झूठी वसीयत बनवाने को गंभीर अपराध डिक्लेयर नहीं किया जाएगा, झूठे कॉन्ट्रैक्ट बनाने को गंभीर अपराध घोषित नहीं किया जाएगा, जब तक झूठा हलफनामा देना गंभीर अपराध नहीं होगा, जिसको अंग्रेजी में कह सकते हैं परजरी, परजरी। जब तक परजरी गंभीर अपराध नहीं होगा तब तक मुकदमों की संख्या कम नहीं होगी। मुकदमा इसलिए चल रहा है क्योंकि यहां पे कुछ भी झूठ कर देना गंभीर अपराध नहीं है। मुकदमा इसलिए यहां चलता है क्योंकि फर्जी डॉक्यूमेंट बनवाना भी गंभीर अपराध नहीं है। आप फर्जी आधार बनवा लीजिए, आप फर्जी राशन कार्ड बनवा लीजिए, फर्जी जन्म प्रमाण पत्र बनवा लीजिए, फर्जी डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, फर्जी वोटर आईडी बनवा लीजिए, फर्जी मार्कशीट बनवा लीजिए, फर्जी जाति प्रमाण पत्र बनवा लीजिए, फर्जी जो है अपना विकलांग सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, फर्जी, ये इसमें कुछ भी नॉन बेलेबल नहीं है, कुछ भी नॉन कंपाउंडेबल नहीं है, कुछ भी सीरियस ऑफेंस नहीं है। और नतीजा आजकल आप पेपर में देख रहे होंगे, एक पूजा नाम की महिला जो आईएएस बन गई है, फर्जी इनकम सर्टिफिकेट बनवा के और फर्जी हेल्थ सर्टिफिकेट बनवा के, वो बिल्कुल फिट है और विकलांग सर्टिफिकेट बनवा लिया। क्यों? क्योंकि विकलांग सर्टिफिकेट बनवाना भी गंभीर अपराध नहीं है और विकलांग सर्टिफिकेट बनाना भी गंभीर अपराध नहीं है। तो उसने बनवा लिया, देखो आईएएस हो गई वो। और अभी तो बहुत सारे लोगों का आ रहा है कि बहुत सारे लोग ईडब्ल्यूएस बने हुए हैं, वो कलेक्टर के बेटे थे। अभी एक, एक ट्विटर हैंडल है खुरपेच, हाँ खुरपेच, आप लोग देखिएगा, खुरपेच एक ट्विटर हैंडल है, मैं उसको देख रहा था, उसने कम से कम 100 आईएएस ऑफिसर को एक्सपोज किया है। इस पर गंभीरता के साथ चिंतन होना चाहिए। एक खुरपेच के नाम का ट्विटर हैंडल है, उसने 100 आईएएस की लिस्ट डाला है जिसमें किसी ने फर्जी जाति सर्टिफिकेट बनवाया, किसने फर्जी इनकम का सर्टिफिकेट बनवाया और किसने फर्जी फिटनेस का सर्टिफिकेट बनाया। कोई उसमें दलित हो चुका है, कोई उसमें गरीब बन गया है और कोई उसमें विकलांग बन गया, और सारे कलेक्टर हो चुके। जांच केवल पूजा की हो रही है, मेरा मानना है जांच सबकी होनी चाहिए। और लेकिन हुआ क्यों? क्योंकि न बनाना गंभीर अपराध है, न बनवाना गंभीर अपराध है। इसी तरीके से आपका भारत में इतनी चीटिंग फ्रॉड फोर्जरी क्यों होती है कि न चीटिंग फ्रॉड फोर्जरी गंभीर अपराध है, न उनकी मदद करना गंभीर अपराध है। इसलिए मेरा ही मानना है चीटिंग फ्रॉड फोर्जरी फॉल्सिफिकेशन और परजरी, इसको सरकार को गंभीर अपराध घोषित करना चाहिए। चीटिंग फ्रॉड फोर्जरी और परजरी पे कम से कम पांच साल की सजा होनी, मिनिमम फाइव ईयर्स। उसको आजीवन कारावास करें और अच्छा है।
मिनिमम पाँच लाख रुपए का कम से कम जुर्माना होना चाहिए। उसको पाँच करोड़ तक ले जाए बहुत अच्छा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भरा हुआ है फर्जी केसेस से, हाई कोर्ट भरा हुआ है फर्जी केसेस से, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भरा हुआ है फर्जी केसेस से। और कारण क्या है? क्योंकि न तो फर्जी आधार बनाना बहुत गंभीर अपराध है, न फर्जी आधार बनवाना गंभीर अपराध है। सरकार को एक काम और भी करना चाहिए, जहाँ पे जो डॉक्यूमेंट बनता है वहाँ बड़े बड़े अक्षरों में लिखवाना चाहिए। उदाहरण के लिए जहाँ पे अल्ट्रासोनिक अल्ट्रासोनिक टेस्ट होता है ना, वो प्रेगनेंसी का टेस्ट क्या बोलते हैं उसको, अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासाउंड, हाँ, वहाँ देखिए जहाँ जहाँ अल्ट्रासाउंड होता है एक प्लेट लगी रहती है कि यहाँ पे लिंग जाँच कराना गंभीर अपराध है, हालाँकि उसमें सजा नहीं लिखी होती, कायदे सजा लिखना चाहिए। मेरा यह मानना है भारत में जितने कॉमन सर्विस सेंटर हैं जहाँ आधार बनता है, वहाँ एक बड़ा सा बोर्ड होना चाहिए, फर्जी आधार बनाना और फर्जी आधार बनवाना गंभीर अपराध है, पकड़े जाने पे पाँच से दस साल सजा होगी और पाँच लाख रुपए से पाँच करोड़ तक जुर्माना होगा। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ भारत में फर्जी आधार बंद हो जाएगा। जहाँ आपका बर्थ सर्टिफिकेट बनता है नगर निगम में, वहाँ बड़े बोर्ड में लिखना चाहिए फर्जी बर्थ सर्टिफिकेट बनाना और बनवाना गंभीर अपराध है, पकड़े जाने पे पाँच से दस साल की सजा होगी, नॉन बेलेबल, जमानत भी नहीं मिलेगी, गैर जमानती अपराध है। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ बर्थ सर्टिफिकेट रुकेगा। जहाँ ड्राइविंग लाइसेंस बनता है आरटीओ ऑफिस में लिखना चाहिए फर्जी आरटीओ ड्राइविंग लाइसेंस बनाना और बनवाना गंभीर अपराध है, पकड़े जाने पे सजा होगी, पाँच से दस साल की सजा हो, कम से कम पाँच लाख रुपए से कम से कम एक करोड़ तक की जुर्माना, ये प्रावधान होना चाहिए। और ये कानून नहीं बन रहा है। हम तो एक विशाल जी अभी ये देख रहे हैं कि मुकदमों की संख्या बढ़ी है, लेकिन घटिया कानून के कारण, परजरी को सीरियस ऑफेंस डिक्लेयर न करने के कारण भारत की राष्ट्र की सुरक्षा बहुत बड़े खतरे में आ चुकी है। मेरी एक पीआईएल चल रही है सुप्रीम कोर्ट में, 2017 मैंने पीआईएल फाइल किया था, तब कहा था कि पाँच करोड़ बांग्लादेशी आ चुके हैं, पाँच करोड़ घुसपैठिए 2017 में आ चुके थे। मैंने एफिडेविट पे राज्यवार इसका आंकड़ा दिया था, अब तो उनकी संख्या साढ़े पांच करोड़ हो चुकी है। जानते हैं घुसपैठिए बॉर्डर पे दो हजार रुपए देके अंदर आते हैं, कॉमन सर्विस सेंटर पे जाके दो हजार में आधार बनवा लेते हैं। जब एक डॉक्यूमेंट बना दलाल को पकड़ते हैं दो हजार रुपए में राशन कार्ड, दो डॉक्यूमेंट बना दलाल को पकड़ते हैं दो से तीन हजार रुपए में बर्थ सर्टिफिकेट, तीन डॉक्यूमेंट बन गया दलाल को पकड़ते हैं दो से तीन हजार रुपए में डोमिसाइल सर्टिफिकेट, चार हजार चार डॉक्यूमेंट बन गया दलाल को पकड़ते हैं आरटीओ ऑफिस का ड्राइविंग लाइसेंस, पाँच डॉक्यूमेंट बन गया किसी वोट जीवी नेता को पकड़ते हैं, कहते हैं मेरा वोटर आईडी में नाम जुड़वा दो, वो जुड़वा देगा। जिसको पार्षद बनना है, प्रधान बनना है, उसके लिए तो दस दस वोट पर्याप्त हो, दस वोट भी बहुत होती, बीस वोट भी बहुत होती, वहाँ हार जीत इतने से ही होती है, वो सीधे बनवा देता है। तो ये जो चीटिंग, फ्रॉड, फोर्जरी, परजरी है, ये राष्ट्र की सुरक्षा के लिए खतरा है। घुसपैठ हमारी राष्ट्र की सुरक्षा के लिए खतरा है, तो घुसपैठ रोकने के लिए आपको सतयुग एक्ट को लागू करना होगा। घुसपैठ देश की एकता अखंडता के लिए खतरा है।
घुसपैठ सबसे बड़ा देशद्रोह है। घुसपैठ एक ऑर्गेनाइज क्राइम है। घुसपैठ एक वेजिंग वॉर है। और वो सब चल क्यों रहा है? क्योंकि घुसपैठियों को सब कुछ मिल रहा है। अभी हमारे मित्र शर्मा जी दिखा रहे थे,
सलोन में बीस हजार लोग हैं सलोन में।
अभी रायबरेली में बीस हजार फर्जी आधार जन्म प्रमाण पत्र बने, बीस हजार।
और जनसंख्या उस गाँव की बीस हजार है।
उस, हाँ, उस गाँव की जनसंख्या बीस हजार है और बीस हजार फर्जी अलग से बर्थ सर्टिफिकेट बन गए। अभी कुछ दिन पहले राजस्थान की एक घटना आई है कि बॉर्डर पे बीस हजार फर्जी आधार बन गए। वो राजस्थान सरकार ने केंद्र सरकार को चिट्ठी लिखी है कि आप इसकी सीबीआई जाँच करो। मेरा यह मानना है prevention is better than cure. जब व्यक्ति अंदर आ गया, फिर उसको ढूंढना, पकड़ना, जेल में डालना, फिर उसका मुकदमा डिसाइड ही नहीं होगा जब तक कानून नहीं बदला जाएगा। ये, ये रिएक्टिव मेथड खत्म करना चाहिए, प्रोएक्टिव लाना चाहिए।
पासपोर्ट भी तो बना रहा है।
होना यह चाहिए कि पूरी दुनिया को पता होना चाहिए कि भारत के अंदर अवैध रूप से घुसना यानी 20 साल के लिए जेल, यह पता होना चाहिए। हमारे यहाँ क्या है, 1946 का फॉरेनर एक्ट चल रहा है, उसमें मैक्सिमम 3 साल की सजा है, मिनिमम कितना लिखा ही नहीं है। इसका मतलब जज साहब की मर्जी है, वो बांग्लादेशी घुसपैठियों को 6 महीने की सजा दे दे, 9 महीने की दे दे, 1 साल की दे, मैक्सिमम 3 साल दे सकते हैं, क्योंकि 1946 का फॉरेनर एक्ट उससे ज्यादा अलाउ नहीं करता। और सजा तो तब देंगे ना जब उसने जो 8-9 डॉक्यूमेंट बनवा रखा है उस पर कुछ कार्रवाई हो। वो तो 8 डॉक्यूमेंट बनवा लिया, अभी मुंबई में पकड़े गए, उनके पास सारे डॉक्यूमेंट थे, पासपोर्ट तक था उनके पास, सारे डॉक्यूमेंट थे उनके पास। अगर कम से कम हम परजरी को हम गंभीर अपराध घोषित कर दें, फर्जी डॉक्यूमेंट बनाने को गंभीर अपराध घोषित कर दें, एक एक डॉक्यूमेंट के ऊपर 5-5 साल की सजा शुरू कर दें, तो एक घुसपैठिया पकड़ा जाएगा, उसके पास 5 डॉक्यूमेंट मिलेंगे, तो 25 साल की सजा तो ऐसे ही हो जाएगी उसकी, और 5 साल अवैध घुसने की हो गई तो 30 साल की हो गई। तब तो खौफ पैदा होगा, तब तो घुसपैठिए, और फिर एनआरसी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इस सतयुग एक्ट का सबसे बड़ा फायदा क्या होगा मैं आपको बताता हूं। हम लोग सब एनआरसी एनआरसी मांग कर रहे हैं। एनआरसी किस लिए चाहते हैं हम? कि घुसपैठी यहां से निकल जाए। पांच, साढ़े पांच करोड़ को ढूंढना इतना आसान नहीं है। असम में हुई थी एनआरसी, फेल हो गई। और असम में सर्वानंद सोनोवाल जी की पीआईएल पे ऑर्डर हुआ था एनआरसी करो, और सर्वानंद सोनोवाल जी मुख्यमंत्री थे तब वहां की एनआरसी फेल हो गई, क्योंकि जब एनआरसी होने लग गई तो अल्टीमेटली वहां आए कौन? लेखपाल पटवारी आते हैं रजिस्टर चेक करने। रजिस्टर चेक करने आए, उन्होंने दो दो हजार फिर पकड़ा दिया पर हेड।
दो दो हज़ार फिर पड़ेगा। और वो जो लेखपाल पटवारी रजिस्टर बनाने आते हैं बड़े चालाक, उन्होंने क्या किया कि भाई जो असम के असली हैं वो तो दो हज़ार देंगे नहीं, दो हज़ार कौन देगा, जो घुसपैठी है। उन्होंने जब दो दो हज़ार दिया तो दिन भर में वो क्या करते थे, जितने घुसपैठियों का नाम जोड़ते थे उतने असम वालों का नाम निकाल देते थे, जिससे जनसंख्या का बैलेंस बना रहे। तो जब असम की एनआरसी हुई तो पता चला घुसपैठिए भारतीय बन गए और भारत के लोग क्या बन गए, घुसपैठिए। फिर नया बवाल शुरू हो गया वहाँ पे। और ये क्यों हुआ? क्योंकि न फर्जी डॉक्यूमेंट बना, न तो चीटिंग, फ्रॉड, फोर्जरी, परजरी हमारे यहाँ गंभीर अपराध नहीं है, फॉल्सिफिकेशन गंभीर अपराध नहीं है, फर्जी डॉक्यूमेंट बनवाना गंभीर अपराध नहीं है। इसलिए आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मैं सरकार से निवेदन करता हूँ, सबसे पहले सरकार, ये जो सतयुग एक्ट बना है, कोई जरूरी नहीं इसका नाम सरकार सतयुग एक्ट रखे, अपने हिसाब से जो नाम रख ले, प्रिवेंशन ऑफ परजरी एक्ट रख ले। हम कह रहे हैं नया कानून भी मत बनाए, उसको भारतीय न्याय संहिता और भारतीय नागरिक संहिता में ही शामिल कर ले। अल्टीमेटली विशाल जी, ऐसा है क्या कि आपका नाम दिया हुआ होना चाहिए? ऐसा कुछ नहीं है ना। तो मेरा यह मानना है कि इस कानून में जो विशाल जी ने मेहनत किया है, कायदे से ये काम लॉ मिनिस्ट्री का है। विशाल जी ने वो काम किया है जो लॉ मिनिस्ट्री को करना चाहिए। ये सतयुग की टीम ने वो काम किया है जो लॉ मिनिस्ट्री को करना चाहिए, लॉ कमीशन को करना चाहिए। अब बने बैठे बैठाए मिल गया है, अब तो केवल लागू करना है। मैं माननीय गृह मंत्री से, माननीय कानून मंत्री से निवेदन करता हूँ, माननीय प्रधानमंत्री से निवेदन करता हूँ कि इस पे गंभीरता के साथ विचार करें। चाहे तो नया इसमें चैप्टर, नया कानून बना दें या भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में नया चैप्टर जोड़ दें, जो भी करना है करें, भारतीय साक्ष्य संहिता में एक नया चैप्टर जोड़ दें, लेकिन तत्काल झूठ को गंभीर अपराध घोषित करें, झूठी शिकायत को गंभीर अपराध घोषित करें, झूठी एफआईआर को गंभीर अपराध घोषित करें, चीटिंग, फ्रॉड, फोर्जरी को गंभीर अपराध घोषित करें, फर्जी डॉक्यूमेंट बनवाने को गंभीर अपराध घोषित करें, परजरी को non bailable, non compoundable serious offence declare करें, जिसमें पाँच से दस साल की सजा का प्रावधान हो और मिनिमम पाँच लाख रुपए से पाँच करोड़ रुपए तक का जुर्माना का प्रावधान हो। ये होगा तो मैं 50 परसेंट ये कह सकता हूँ कि भारत के 50 परसेंट मुकदमे अपने आप खत्म हो जाएँगे। इस समय भारत में पाँच करोड़ मुकदमे district court, high court, supreme court में चल रहे हैं, यानी पाँच करोड़ परिवार district court, high court, supreme court के मुकदमों के कारण टेंशन में है। एक परिवार में एवरेज पाँच आदमी मान के चलिए, क्योंकि जब मुकदमा चलता है तो ऐसा थोड़ी जो तारीख पर तारीख जाता है वही टेंशन में होता है, माता पिता भी टेंशन में होते हैं, पत्नी टेंशन में होती है, बच्चे टेंशन में होते हैं। तो यानी 25 से 30 करोड़ लोग district court, high court, supreme court के मुकदमों के कारण टेंशन में है। और इसके पैरेलल पाँच करोड़ मुकदमे और भी चल रहे हैं। वो कहाँ चल रहा है? तहसीलदार के यहाँ, एसडीएम के यहाँ, एडीएम के यहाँ, डीएम के यहाँ, कमिश्नर के यहाँ, एसओसी के यहाँ, डीडीसी के यहाँ, चकबंदी अधिकारी के यहाँ। वो चल रहा है वसीयत का मामला, विरासत का मामला, ज़मीन का मुकाबला, सड़क पे वो क्या बोलते हैं जो कोई मेड़ किसी ने कब्जा कर लिया, किसी ने चक्रोट कब्जा कर लिया, वो जो अलग मुकदमा चलता है। चूँकि भारत में फर्जी मुकदमा करने का खौफ नहीं है, दबंग आता है किसी के ज़मीन पे कब्जा कर लेता है और कहता तुम जाओ, तुम्हें जो करना है कर लो, तुम जाओ मुकदमा कर लो। कानून ऐसा होना चाहिए कि किसी के जमीन पे कब्जा करने के पहले सौ बार आदमी सोचे, उसकी उसकी ना रूहें कांप जाए, ऐसा होना चाहिए। मेरे बगल में कर्नल कबोत्रा साहब बैठे हुए, 1971 के वॉर वेटरन है, पाकिस्तान से युद्ध करते समय ये घायल हो गए। भारत माता के लिए ये घायल हुए थे, पाकिस्तान का इन्होंने मुँह तोड़ दिया था उस युद्ध में। और जानते हैं पिछले 20 वर्ष से अपने घर के लिए लड़, लड़ रहे हैं, इनके घर पे अवैध कब्जा हो रखा है, 20 वर्ष से लड़ रहे हैं। Pathankot, Punjab high court, supreme court, supreme court ने कहा हाई कोर्ट, हाई कोर्ट ने कहा पठानकोट, पठानकोट, ये ये गोल गोल चक्कर घूम रहे हैं। आप जरा सोचिए, ये तो कर्नल साहब पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, कानून को जानते हैं, तब ये गोल गोल घूम रहे हैं पठानकोट से। आप उसको, और चंडीगढ़ फिर भी दूर है यहां से, ये चंडीगढ़ में रहते हैं तो आ जाते हैं, चार पांच घंटे के अंदर आ जाते हैं। आप उसका सोचिए जो दिल्ली से 2000 किलोमीटर दूर बैठा हुआ, 2500 किलोमीटर दूर बैठा हुआ, गांव में रहता है, किसान है, मजदूर है, उसके अगर घर पे कोई कब्जा कर लेगा तो उसके पास कंपनसेट, मतलब उसके यहाँ समझौता करने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचता। वो दबंग के साथ समझौता करता है। उसकी अगर एक बीघा जमीन पे कब्जा हो जाता है तो लड़ने की बजाय, कोर्ट में तारीख पे तारीख जाने की बजाय कहता भैया ठीक काम करो, आधा बीघे तुम रख लो, आधा बीघे हम रख लेते हैं, वो शांत जानता है। ये काम सरकारों का नहीं है। दुर्भाग्यवश सरकारें इस मामले में फेल हुई हैं, कानून को मजबूत करने में फेल हुई हैं। और मैंने जैसे कहा, भगवान कृष्ण कहते हैं भगवत गीता में, शासक का कार्य है धर्म की जय करना और अधर्म का नाश करना। और भारत का संविधान भी यही कहता है, right to justice is our fundamental right. गरीब से गरीब आदमी का काम है उसको उसको न्याय मिले, और न्याय कितने दिन में मिले? एक वर्ष में मिले। Justice for all, justice within year. इतनी बात मुझे कहनी थी। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।